आज दीपावली का त्योहार है। आज के दिन सब अपने परिवार के साथ दीपावली मनाएंगे। इस अवसर पर हम बात कर रहे हैं केंद्रीय jail में इको फ्रेंडली लक्ष्मी गणेश की मूर्ति और दिए बनाने वाले कैदियों के बारे में। ये भले अपनी diwali jail में बिता रहे हैं, पर इनके बनाए दियों के कारण satna jail परिसर के सभी स्टाफ का घर रोशन होगा। इन्हीं दीपों से आज जगमगाएगा satna jail स्टाफ का घर। पर्यावरण के अनुकूल बनाई गई इन मूर्तियों को 8 बंदियों द्वारा साकार रूप प्रदान किया गया है। यहीं बने दीपकों से jail स्टाफ के घर रोशन होंगे। jail अधीक्षक लीना कोस्टा ने local18 को जानकारी देते हुए बताया कि कारागार के अंदर लगभग 200 से अधिक लक्ष्मी गणेश की मूर्तियां और 500 से ज्यादा मिट्टी एवं आटे के दीप बंदियों द्वारा बनाई गई हैं। यह परंपरा विगत 3 वर्षों से निरंतर चली आ रही है। jail सुपरिटेंडेंट ने local18 को जानकारी देते हुए बताया कि बंदियों द्वारा तैयार मूर्तियों की न्यौछावर की जाने वाली राशि jail स्टाफ के लिए 151 से 251 रुपए रखी गई है। वहीं दियों का मूल्य 2 रुपए प्रति नग रखा गया है। इसी आधार पर प्रत्येक बंदी कारीगर को 92 रुपए प्रतिदिन के मान से मिलता है।
diwali के उपलक्ष्य में बना रहे हैं गणेश की मूर्ति और लक्ष्मी की मूर्ति। और ये सिखाने वाले रूपेंद्र गुरु हैं, यहीं jail में हम लोग सीखे हैं, यहीं बना रहे हैं। ये मिट्टी से बना रहे हैं मूर्ति। हम लोग पहले एक सांचा बना लेते हैं, जिस मूर्ति को बनाना हुआ उसका सांचा बना के फिर उसी में मिट्टी के सांचा बना के उसको POP का, और फिर उसमें मिट्टी डाल के बनाते रहते हैं। सामग्री हो गया, कलर है, जिस कलर का करना हुआ उस कलर का लेके कलर उसमें पेंट कर दिए। बाकी मिट्टी और जूट वूट यही सब मिला के हम लोग बनाते हैं। हम लोगों को कला सीखने की मिलती है, यही सब लाभ है। माफ़ी वाफ़ी मिलती हैं, यही लाभ मिलते हैं। दिया हम लोग सांचे से बनाते हैं, सांचा बना लेते हैं फिर उससे दिया।
दीपावली के उपलक्ष्य में लक्ष्मी जी और गणेश जी की मूर्ति जो है यहाँ पर बंदी और मिट्टी से बना रहे हैं और लगभग 200 के लगभग जो मूर्तियों का निर्माण बंदियों के द्वारा किया गया है, जिसमें 4 से 5 बंदी लगे हुए हैं। सामग्री पूरी हम लोग यहाँ से jail से ही उपलब्ध कराते हैं और जो इनको मजदूरी मिलती, पारिश्रमिक जो मिलता है, उसी से इनका भुगतान किया जाता है। 92 रुपये के लगभग है जो कि इनको दिया जा रहा है। ये इनको सेल करने के उद्देश्य से ही इन मूर्तियों का निर्माण किया गया है। सेल भी की जाती है, मार्केट से बाहरी व्यक्ति कोई लेना चाहे तो उसको भी बेच देते हैं, स्टाफ वाले लेते हैं। कैंटीन में यह सुविधा उपलब्ध है कि कैंटीन के माध्यम से भी इन मूर्तियों को बाहर बेचा जाता है। और साथ ही आटे के दिए भी बंदियों के द्वारा बनाए गए हैं, जाके जो आजकल इको फ्रेंडली सामानों का बहुत प्रचलन में है, तो आटे के दिए भी बंदियों के द्वारा निर्मित किए गए हैं।
local18 के लिए शिवांग द्विवेदी की रिपोर्ट, सतना।